Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं स्नेहा सिंह। आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं अबाउट teeth, यानी कि दांतों के बारे में कि इनकी संख्या कितनी होती है, क्या इसकी संरचना होती है, इन सब चीज़ों पर डिस्कस करेंगे। ठीक है, शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं अबाउट teeth. तो यहाँ पर सबसे पहले तो हम देखेंगे teeth की स्ट्रक्चर, कि उसकी संरचना क्या होती है। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो डायग्राम है, अब यहाँ पर हमारा जो दांत होता है, जो हमारा teeth होता है, वो कुछ इस तरह से दिखाई देता है। ठीक है, इसमें हमारी सारी संरचनाएं आपको दिख रही होंगी। तो या इसमें कौन-कौन से भाग होते हैं उसके बारे में आप चलिए डिस्कस करते हैं। हमारा जो दांत होता है, जो teeth होता है, वो तीन भागों में बटा रहता है। एक ये वाला, एक ये बीच वाला और एक ये नीचे वाला। इन तीन भागों में बटा रहता है। इसको हम फर्स्ट बोलेंगे, सेकंड और ये थर्ड। ठीक है, तीन। इस वाले भाग को हम क्या बोलेंगे, क्राउन बोलते हैं। ठीक, ये सेकंड वाला जो भाग होता है इसको हम नेक बोलते हैं, यानी कि गर्दन। ये हमारे teeth की क्या है, गर्दन है। तो ये ऊपर वाला शिखर वाला भाग हो गया पहला, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक का। और यहाँ ये जो बीच वाला भाग है ना, इसको हम क्या बोलते हैं, शिवा। ये वाला जो भाग है सेकंड वाला, इसको हम क्या बोलते हैं, नेक बोलते हैं। ये क्या है, हमारे teeth की क्या है, गर्दन है, यानी कि नेक है। और सबसे नीचे वाला जो भाग होता है जो कि हमारा छुपा रहता है हमारे मसूड़े में, ये थर्ड वाला पार्ट हमारा कहलाता है, इसको हम बोलते हैं जड़, मूल, या फिर हम इसको बोल सकते हैं, फिर इसे हम कहते हैं रूट। ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं रूट। तो तीन पार्ट होते हैं हमारे दांत के। ठीक है, पहला होता है जिसे हम क्राउन बोलते हैं या फिर शिखर बोलते हैं। ठीक है, शिखर वाला भाग होता है। सेकंड होता है नेक या फिर हम इसे गर्दन बोलते हैं, बीच वाला भाग। उप, जो क्राउन है, जो क्राउन होता है ना, वो हमारा दिखाई देता है। ठीक, दांत के जिस हिस्से को हम लोग देख पाते हैं वो क्राउन होता है। ठीक है, और ये जो सेकंड जो हमारा छुपा रहता है, ये हमारे देखो ये नेक होती है, नेक के ऊपर वाला जो भाग होता है ना वो हमें दिखाई देता है, और नीचे वाला जो पार्ट होता है ना वो मसूड़े में छिपा रहता है, मसूड़े में लगा रहता है। ठीक है ना, तो ये तो हमें दिखेगा नहीं क्योंकि ये रूट है। क्या कभी किसी प्लांट की अगर हम बात करें तो प्लांट में सिर्फ और सिर्फ उसका जो तने वाला भाग होता है वही हमें दिखाई देता है, है ना। और पौधे का जो जड़ वाला भाग होता है, जो मूल यानी कि जो रूट वाला पार्ट होता है, वो छिपा रहता है मिट्टी के अंदर। तो बिल्कुल वही यहाँ पर सिचुएशन है कि यहाँ पर जो दांत का जो teeth की रूट है वो यहाँ पर मसूड़े में लगी रहती है, तो इसलिए वो उसे हम देखते नहीं हैं, है ना। जब दांत टूट जाता है ना तो तभी हमें दिखाई देता है कि दांत एक्चुअल में ऐसा होता है हमारा, है ना। समझ में आई इतनी बातें? तो तीन भाग होते हैं हमारे दांत के, एक ठीक है। तो जो teeth होता है ना उसका काम क्या होता है, च्यूइंग का और ग्रिटिंग का, यानी कि चबाने का। ठीक है, अब यहाँ पर देखो हम लोगों ने क्या देखा, इसके तीन भागों के बारे में तो देख लिया कि इतना पार्ट अलग होता है, इतना अलग होता है और इसका नीचे वाला अलग होता है। ठीक है ना। अब हम इसके अंदर की चीज़ों को और देख लेते हैं। बाहर जो हमारा व्हाइट कलर का जो दांत दिखता है ना, वो एक्चुअल में हमारा दांत जो है वो व्हाइट नहीं होता, वो व्हाइट कलर की परत होती है। क्या होती है, एक परत होती है, कवरिंग होती है, जिसे हम क्या बोलते हैं, इनेमल बोलते हैं। तो ऊपर की जो हमारी परत होती है ना, जिसकी वजह से दांत जो सफ़ेद दिखाई देता है ना, तो वो सफ़ेद वाला क्या है, एक दांत के ऊपर चढ़ा हुआ एक कवर है। ठीक है, एक परत है, तो उस परत को हम क्या बोलते हैं, इनेमल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इनेमल बोलते हैं। ठीक, अब इस वाले भाग को हम लोग क्या बोलते हैं, डेंटिन।
ठीक। और ये वाला जो पार्ट होता है इसको हम बोलते हैं पल्प बोलते हैं, ठीक है। इसके अंदर की हमारी ये ब्लड वेसल्स होती हैं, पल्प में हमारी क्या होती है, ब्लड वेसल्स होती हैं, ब्लड वेसल्स, ठीक है। अब इनके बारे में यहाँ पर मैं लिख दूंगी, ओके। और ये जो पिंक वाला पार्ट होता है ना, इसको हम क्या बोलते हैं, गम्स बोलते हैं, जो म-, हमारे मसूड़े होते हैं, ठीक है। तो बाहर की जो कवरिंग होती है व्हाइट कलर की, उसको तो हम क्या बोलेंगे, इनेमल बोलते हैं। इसके अंदर वाला जो पार्ट होता है, ठीक है, उसको हम डेंटाइन बोलते हैं। उसके अंदर हमारा क्या होता है, पल्प होता है, जिसमें हमारी ब्लड वेसल्स होती हैं, कनेक्टेड रहती हैं, और इसके साथ ही साथ जो हमारे नर्व्स होती हैं, ठीक है, नर्व्स, वो भी हमारी प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। जो भी तंत्रिकाएं होती हैं, जो भी वाहिकाएं होती हैं, वो सभी हमारी इस पल्प में प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। वो इससे कनेक्टेड रहती हैं बॉडी के अदर ऑर्गन से, ओके। और बाहर, और ये हमारा जो दांत होता है वो किस में फिट रहता है, वो हमारा फिट रहता है गम्स, यानी कि जो मसूड़े होते हैं उनमें फिट रहता है। अब इन सब के बारे में मैं थोड़ा यहाँ पर लिख देती हूँ, ठीक है, कि अभी हम लोगों ने क्या देखा teeth में, हम लोगों ने अभी क्या क्या देखा कि जो teeth होते हैं, teeth में हमने देखा कि इसमें हमारे तीन भाग आते हैं, ठीक है। पहला, पहला भाग जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, क्राउन बोलते हैं, या फिर इसको मैं क्या बोल सकती हूँ, शिखर, ठीक है। तो पहला भाग हमारा शिखर कहलाता है, या फिर इसे हम बोलते हैं क्राउन, ठीक है। सेकंड हमारा होता है ग्रीवा, या फिर इसे हम teeth की क्या बोलते हैं, नेक भी बोलते हैं, इसे हम क्या बोलते हैं, नेक। और थर्ड होता है रूट, यानी कि मूल या फिर जड़, ठीक है, root, root of the teeth, teeth यानी कि दांत, teeth यानी कि मैं दांत की बात कर रही हूँ यहाँ पे, ओके। तो क्लियर है इतना। अब इसके बाद हम लोगों ने इसके अलग-अलग पार्ट्स भी देखे थे, ठीक है, इसको नोट कर लिया आप लोगों ने। अब इसके बाद हम लोगों ने इसके पार्ट्स देखे थे, किसके, teeth के। अब इसके बाद हम लोगों ने teeth के क्या देखे थे, teeth के अलग-अलग, teeth के हम लोगों ने क्या देखे थे, उसके भाग देखे थे, ये क्या-क्या चीज़ें होती हैं उसमें। तो teeth में हम लोगों ने क्या देखी थी, एक हमने देखा था इनामिल, इनामिल देखा था, ठीक है, इनामिल जो कि सफ़ेद वाला भाग होता है हमारे दांत पर, तो वो एक्चुअल में क्या होती है, कवरिंग होती है। इसके बाद हम लोगों ने क्या देखा था, इसमें हमने देखा था जो डेंटाइन होता है, डेंटाइन, डेंटाइन। इसके बाद हम लोगों ने पल्प देखा था, ठीक है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, पल्प देखा था, जिसे हम क्या बोलते हैं, दंत मज्जा बोलते हैं, दंत मज्जा, ठीक है। और इसमें भी हमारे, इसमें भी हमारी क्या थी, इसमें हमारी क्या थी, ब्लड वेसल्स थी, ब्लड वेसल्स थी, ठीक है, और नर्व्स थी, ठीक है। ब्लड वेसल्स यानी कि रुधिर वाहिकाएं, रुधिर वाहिकाएं और नर्व्स यानी कि तंत्रिकाएं, तंत्रिकाएं भी थी, ठीक है, तंत्रिकाएं भी थी। तो ये भाग थे हमारे teeth में। इसके बाद जड़ वाला भाग था। इस तो teeth में हम लोगों ने इतनी सारी चीज़ देखी कि हमारे दांत की किस तरह से स्ट्रक्चर होगी। ये तो हमारी बात हो गई है दांत की संरचना कैसी होती है हमारे, यानी teeth की स्ट्रक्चर कैसी होती है। और काम क्या होता है हमारे दांत का? चबाना, ठीक है, भोजन को चबाने का काम होता है, उसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ना ही हमारे दांतों का कार्य होता है। अब यहाँ पर देखो, ये है हमारे टाइप्स हैं teeth के, कि teeth के कितने टाइप्स होते हैं, कितने प्रकार के दांत जो हैं हमारे मुंह में होते हैं। तो आप लोग देख सकते हो कि teeth जो है हमारे चार प्रकार के होता है। जो हमारा दांत होता है उसके चार प्रकार होते हैं, यानी चार प्रकार के दांत जो है हमारे mouth में प्रेजेंट होते हैं, हमारे मुंह में पाए जाते हैं। ये एक ये रहा, एक ये, एक ये और एक ये, चार प्रकार के दांत हैं ये, ठीक है। फोर टाइप्स हैं, फोर टाइप्स हैं हमारे teeth के। तो इन टाइप्स के बारे में हम लोग समझ लेते हैं, ठीक है। पहला जो टाइप है ये वाला जो आपको दांत दिख रहा है, इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं कृंतक या फिर इंसिजर। क्या बोलते हैं? इंसिजर बोलते हैं, इंसिजर बोलते हैं, इंसिजर, ठीक। अगर हम सेकंड वाले की बात करें तो इसको हम क्या बोलते हैं? रदनक या फिर कैनाइन। क्या बोलते हैं? कैनाइन बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं कैनाइन। तीसरा जो टाइप होता है इसको हम बोलते हैं प्रीमोलर। क्या बोलते हैं? प्रीमोलर, प्रीमोलर बोलते। अब अगर हम लास्ट वाले की बात करें तो इसको हम बोलते हैं मोलर, मोलर teeth. तो हम लोगों ने स्ट्रक्चर देख ली टी के teeth जो है उसकी संरचना कैसी होती है, ठीक है। अब हम लोग अगली वीडियो में क्या पढ़ेंगे, इसके टाइप्स जो होते हैं ना उनके बारे में। तो अभी हम लोगों ने क्या देखा, हम लोगों ने teeth की स्ट्रक्चर देखी, इसके टाइप्स हम लोगों ने देख लिए कि चार प्रकार के होते हैं ये, ठीक है। हमारा इंसीजर यानी कृंतक, सेकंड हमारा होता है रदनक यानी कि जिसे हम कैनाइन बोलते हैं, तीसरा हमारा होता है प्रचवर्णक या फिर अग्रचवर्णक इसको बोलते हैं और इंग्लिश में इसे बोलते हैं प्रीमोलर, और हमारा फोर्थ वाला होता है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, चवर्णक बोलते हैं या फिर मोलर teeth बोलते हैं। तो ये तो हम लोगों ने क्या देखा, हम लोगों ने teeth के टाइप्स देख लिए। इनके बारे में हम लोग डिटेल देखेंगे कि हमारे mouth में किस तरह से अरेंज होते हैं, कितना नंबर होता है, ऊपर कितना नंबर होता है, नीचे कितना नंबर होता है, ठीक है, और दोनों साइड दाएं और बाएं कितना कितना नंबर होता है, किस तरह से अरेंज होते हैं। इनके हमारा डेंटल फॉर्मूले के बारे में भी बात करेंगे कि जो हमारी शिशु होते हैं यानी कि चाइल्ड में इनका नंबर कितना होता है और हमारे यानी एडल्ट में इनका नंबर क्या होता है। ओके, तो आज इतना ही रहने देते हैं, आगे की चीज़ों को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे और टंग के बारे में भी हम लोग अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को इतना कुछ समझ में आया होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ।